राजबीर फर्टियाशे जो लाबानवित लोग हैं वो बहुत ही थोड़ी संख्या में हैं। संकल्प विक्षित भारत यातरा जो निकल रही है उसकी बस जो है आज यहां पहुंची थी। आपको लगता है कि 2019 वाला ही हैं। मन बना हुआ है लोग गाओं के लोगों का। तो क्या आज यह समस्या हैं कि क्या क्या आई और उन समस्याओं का कितना निप्टारा किया गाए हैं। डीसी से लेकर चोटे चोटे बड़े अधिकारी हर कोई आई। देखिए जैपरकास दलाल जी का चहड कला के परती पहले से ही बहुत मन है और वो चहड कला को अपना ही गाओं मानते हैं। और जब भी कर्शी मंतरी चहड कला में परवेस करते हैं तो पूरे परसासनी अमले के साथ भीवानी का पूरा परसासनी कमला होता है। और उन चोटे से लेकि बड़ी जो भी समस्याओं होती हैं ज्यादा तर तो मौके पही निप्टारान कर देते हैं। उसके बाद अगर कोई ऐसी समस्याओं तो अधिकारी कर्शी मंतरी जी फीड़ बैक लेके और उनसे पूछते रहते हैं जब तक काम नहीं होते। बैल इलाकी का गाउं है और बैल एक बलोक है उसे केंडरी गाउं आता है। इस पर चाहें कर्शी मंतरी की बात कर लें चाहें जगदी जो पूरो में आईएस रहें उनकी बात कर लें राजवीर फटिया की। हर कोई सब सब पहले आके बहल में दावाट होकता है कि बहल मेरा है बहल मेरा है बहल मेरी मुझबूती है। पिछले चुनाव में भी जंता ने अपने बोट के मत से दर्शा दिया था कि जैपरकास दलाल जी के परती उनका कितना प्यार प्रेम और लगाव है तो दावे थो वो सब जूटे उनने कर दीए थे जैपरकास दलाल जी के परती उनका बहुत मन रहा है तो काम भी हुए हैं उनके बदोलत लगेगा जनता का विश्वास और मतों की संक्या भी बढ़ेगी दिल्कुल बढ़ेगी पिछली बार से आप समझो कि डेड़े तो सिदेशीदे हैं और काम की जो बात आपने पूछी है काम तो सब जगह दिखाई दे रहा है आज से पांच हमारा गाओं में हमारे यहां से 6 किलोमेटर दूर डाने के रहा है वहाँ पर पसुओं के लिए जोड़ों में पानी की व्योस्ता नहीं थी हमने पिछली बार जो जन संबाद बहल में हुआ था उस वक्त मंतरी जी श्यागरे किया था आज एक्षिन संचाई विवाग ने का है कि आपका टेंडर हो गया है उन दोनों जोड़ूंगा और उसमें पाइपलाइन डालके और पानी डलवा देंगे तो इतनी तेजी से काम कैवली सी सरकार में संबाव है आज तक तो वह नहीं थी लेकिन सरकार का हिस्सा रहे सरकार के आप काम भी गना रहे मजबूत्ती के साथ दूसरा विपक्ष भी आ रहा रहा राजवीर फर्टिया का एक बवाल है पूरे लोहारू में यूं का जा रहा है कि एक तरफा जीत होगी उनकी तो काम कहीं ना कहीं कमजोर नहीं पड़ जाएंगे इस तरह से समाच चवा के नाम पे लोग बहुत आ गया रहे हैं बिलकुल नहीं पड़ेंगे राजवीर फर्टिया जो लाबानुवित लोग हैं वो बहुत ही थोड़ी संक्या में हर काम में ज्यादा ज्यादा दस लोग होगी उनसे लाबानुवित हैं अर्याना सरकार के जनीतेसी योजना हैं और क्रशी मंतरी जी का जो इस चत्र के लगाव है और खासकर किसानों के लिए जो इन्होंने काम किया है उससे हर किसान और किसान पेसे जुड़ा हुआ मजदूर सभी लाबान भी थो रहे हैं उसका कोई इनका कोई मुकाबला ही नहीं है क्या मानते हैं जिस तरीके से चोक में यहां पर महिलाएं खासकर के बड़ी पड़ी थी तो मोदी का जादू और मोदी की बात मंतरी जी ने मंत्रे बार बार की मोदी का जादू चलेगा लोक्षभा में बिल्कुल चलेगा है मोधी का जादू महिलाएं जब आपस भी बैठती हैं तो आज से पहले किसी परदान मंतरी का नाम नहीं जाना करती थी गाओं में महिलाएं आज जब जिकर चलता है तो मोधी का जिकर चलता है कि ये काम मोधी जी करवा रहे हैं मंदिर लोगों की गरामिन महिलाओं की बगवान में आस्ता है अब मंदिर वाला इशू जब महिलाओं तक पूँच गया तो आप समझो कि मोदी हर महिला के और हर परिवार के घर में हर व्यक्ति के दिल तक पूँच गई तो फिलाल आने वाले वक्त में इन सब को लगता है कि मोदी का जादू चलेगा और हरियाना में ब्युजेपी के कामों के बदोलत लोग उनको वोट देंगे पूँच अफिलाल इस वीडियो को शेयर करें तब तक के लिए धन्यवाद राम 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 शेयर के बड़ा कुशी का महौल है और इस यात्रा के माध्यम से किसी को सिलिंडर मिले किसी को बुड़ापा पैंसल मिली किसी के हेल्थ कार्ड बने हर आदमी को कोई ने कोई घर में बैठे लाम मिला है परसासन के अधिकारियों ने पूरा सहयोग दिया और यह एक अच्छी योजना है कि तन्ता के तरवार में जाकर के जर्बंदी हो अध पार्डमेंट के लगब दो क्रोड रुपे के सब्सीडी के स्विक्रिति के पतर दिये इसी तरह से एक लाग साथ जारपे तक के पीके सीसी बड़े वो दिये बहुत सारी योजनाओं के और भी लावी लोगों को मिले और लोगों में सत्तुष्टी है कि एक ऐसे सरकार उनक के सपनों को पुरा कर रहे हैं और आज हमारे प्रदांती जी ने फुद्वोधन किया संभोधन किया स्वामी विवेकर जी की जहनती पर तो युवा दिवस के रूप में कारिक्रम नासिव में हो रहा था उसको भी लोगों ने बड़े उसासे शुनाओं का वक्त आ गया है कि दर्वार में सब लोग जाएंगे हम तो हर वक्ति जनता की दर्वार में रहते हैं और कुछ मोस्मी पार्टिया है जो चुनाओ के वक्ति जनता की दर्वार में जाते हैं अब जनता जनारदन को फैसला करना है कि किसको वह आशिरबाद दे कॉंग्रेस पार्टी परिवार परिवार का परिवारों का हिद देखती है आम जन्ता कि निए हिद से उनको कुछ नहीं लेड़ा देना हमारी पार्टी निती बना करके राश्क्रवादी पार्टी है गरीब नजान की उजनाय बनाती है जंजन के बारे में सोचती है और हमें पुरा भरोशा है कि अपरेल मही जन्ता मोदी जुका एक बार फिर से प्रधामति चुनेगा जो भी किसी की समस्या होगी उसका समादान हम करेंगे चाहे कोई बरको समाज का उसकी समस्या हो का समादान करने लिते जारों